ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। जो बेटियां ससुराल में दुखी रहती हैं किसी न किसी कारणवश, या परिवार में सामंजस्य रहता ही नहीं है, या पति पत्नी में बात बात पर छोटी सी छोटी बात में लड़ाई हो ही जाती है, या फिर husband आपकी बात सुनते ही नहीं है, आप सही भी हो तब भी आपकी बात वो न सुनते हो, बहस पर बहस होती ही रहती हो, दोनों के रिश्ते में मनमुटाव बना ही रहता हो, तो बाबा देवाधि महादेव को एक वस्तु समर्पित कर देना जिससे सारी समस्याएं हल हो जाएंगी। तो करना ये है कि शंकर भगवान का एक नाम है अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर, अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर थोड़ी सी हरी मूंग को पानी में भिगो देना। उसके बाद लगभग आधे घंटे बाद उस मूंग को पानी से निकाल लेना और शिव मंदिर में जाकर जहां नंदी बाबा विराजमान होते हैं वहां पर जाकर इस मूंग को रख देना। उसके बाद 7 बेलपत्र उस मूंग पर चढ़ा देना। फिर कुछ देर बाद उस बेलपत्र को उठाकर शिवलिंग पर बाबा अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर शिवलिंग पर उन सातों बेलपत्र को चढ़ा देना। उसके बाद पति पत्नी ससुराल संबंधी जो भी आपकी समस्या है वो बाबा देवाधि महादेव से कह देना।
और जो।
मूंग नंदी बाबा के पास रखी थी उसको उठाकर यदि गौशाला या रोड पर नंदी बाबा दिख जाएं तो उनको खिला देना। आप ऐसे खिलाना ताकि वो आपको मारे नहीं। आप ये उपाय 3 या 4 प्रदोष ही करना, देखना आपके पति पत्नी में प्रेम बढ़ जाएगा, बेटी ससुराल में सुखी जीवन व्यतीत करने लगेगी, बेटी को पति और ससुराल दोनों की तरफ से सम्मान मिलना प्रारंभ हो जाएगा। इतनी बड़ी कृपा हो जाती है अवधूतेश्वर महादेव की उस व्यक्ति पर जो ये उपाय करता है या फिर जिसके लिए करता है। हर हर महादेव।